देखो भाई, इस खेत में संतरा के फल नीचे गिर रहे थे तो इन्होंने ऊपर से बहुत सारे स्प्रे लिए मगर वो कंट्रोल नहीं हुआ। उसके बाद में यहाँ पे जब इन्होंने नीचे वाला ये जो तनकट है इसके ऊपर स्प्रे किया तब कुछ मिला इस बगीचे को आराम। देखो भाई, अगर आपके पास बगीचा है तो उसमें पानी की कमी होगी ही होगी, तो पेड़ों को पानी कम नहीं पड़ना चाहिए, इसके लिए इन्होंने यहाँ पे ग्रीन मल्चिंग की है। अभी आप बोलोगे कि यहाँ पे तो कोई भी मल्चिंग पेपर नहीं दिख रहा है, मगर जो है मल्चिंग के बहुत सारे प्रकार होते हैं। तो अधिकतर जगह आपने यही देखा होगा कि वो काली पन्नी रहती है, उसके वजह से जो है पूरा ज़मीन में मॉइस्चर रहता है और खरपतवार नहीं निकलती है, उसके लिए ही वो मल्चिंग करते हैं। मगर यहाँ पे आपको जो है पूरा उल्टा ही दिख रहा होगा, यहाँ पे पूरा खरपतवार उगाया गया है। उससे क्या होगा कि ज़मीन में धूप नहीं जाएंगी और उससे जो है ज़मीन में नमी बनी रहेगी। अक्सर ऐसी मल्चिंग आपको छोटे फसल में नहीं देखने को मिलती है, मगर यहाँ पे जो है बड़े बड़े बगीचे हैं तो इसमें उन्होंने इस तकनीक का इस्तेमाल किया है। उसके साथ ही हमारे किसान भाई ऐसे बगीचों में एक और मल्चिंग की टेक्निक इस्तेमाल करते हैं, जिसमें वो कटी हुई फसल जैसे गेहूँ हो गया, उनका कटने के बाद जो फसल का कचरा बचता है वो पूरे बगीचे में बिछा देते हैं। उसके साथ ही कोई कोई लोग घास भी अपने पूरे जो बगीचा है उसमें बिछा डालते हैं, जिससे कि धूप ना लगे और हमारी फसल को पानी की कमी ना हो। मगर यहाँ पे आपको जो है सस्ती वाली अगर आपको मल्चिंग करनी है तो आप जो है सूखी घास की मल्चिंग कर सकते हो। और उसके साथ ही अगर आपको उससे भी सस्ता वाला करना है, मतलब कुछ भी नहीं करके आपको जो है मल्चिंग करनी है, तो ये वाला जो हरा मल्चिंग है जिसमें जो है खरपतवारी हम बढ़ने देते हैं। मगर इससे जो है इनका एक नुकसान हमें दिख रहा है, यहाँ पे साइड इफेक्ट दिख रहा है। ये जो यहाँ पे आपको संतरा नीचे गिरे हुए दिख रही है, ये जो है फल मक्खी के वजह से जो है नीचे गिर रहे हैं। इन्होंने जो है ऊपर से बहुत सारे स्प्रे किए मगर वो जो है फल मक्खी कंट्रोल में नहीं आई। वो क्यों नहीं आई? क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे पूरा खरपतवार है। जब भी हम स्प्रे करेंगे ऊपर तब वो क्या होगा कि फल मक्खी जो है वो नीचे आ जाए आके बैठेंगी। उसके साथ ही यहाँ पे आपको जो है वो फल मक्खी जब अंडे देती है तो वो पेड़ों के साथ साथ नीचे वाला जो खरपतवार है इस पे भी अंडे देती है। तो जब हम ऊपर स्प्रे करेंगे तब जो है ऊपर वाले अंडे पूरे लार्वा वार्वा सब साफ़ हो जाएंगे, मगर जो है यहाँ पे खरपतवार के ऊपर जो बैठेंगे वो मक्खियाँ और उस पर जो अंडे रहेंगे वो वो साफ़ नहीं होंगे। उससे क्या होगा कि मक्खियों का अटैक आपके पेड़ों पे ज़्यादा दिखेगा और आपके संतरा और नीचे गिरेंगे। तो इससे बचने के लिए आपको जो है एक उपाय करना है, जैसे कि अगर आपको ऐसे ही खरपतवार वाला जो है मल्चिंग करना है, उससे पानी भी बना रहेगा आपके खेत में, और आपको जो अगर ये वाले जो कीटक है इससे भी आपको जो है निजात चाहिए। और अगर आपको आपके भी खेत में ऐसे ही सिस्टम लगाना है कि मल्चिंग जो है ये हरा वाला मल्चिंग मतलब खरपतवार रहने देना है, तो सिंपल आप क्या कीजिए, आप जब भी आपके पेड़ों पे स्प्रेइंग करते हो तब आप जो है थोड़ी सी कीटनाशक, सिर्फ कीटनाशक नीचे जो खरपतवार है उस पर अगर आपने स्प्रे कर दिया तो उससे क्या होगा कि नीचे भी जो है कीड़े मकोड़े या फिर फल मक्खी कुछ भी नहीं रहेंगी और आपका जो है बगीचा अच्छा रहेगा। इसके साथ आपको एक बात ध्यान में रखना है कि यहाँ पे गलती थोड़ी सी थी, पंद्रह पंद्रह दिनों के बाद जब हम स्प्रे करते हैं हमारे पेड़ों के ऊपर, उसके साथ ही वो जो है नीचे भी आए, उन्होंने अगर सिर्फ कीटनाशक स्प्रे कर दिया होता तो उनका जो है नुकसान अभी कम होता, खर्चा तो कम ही होता वहाँ उस वक्त, मगर इसमें अभी खर्चा ज़्यादा हो चुका है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बस आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि आप ऐसी वीडियो देखते रहेंगे। उसके साथ ही आप मुझे कमेंट में बताओ कि आप कैसी मल्चिंग करते हो और आपको जो है कौन सी कौन सी समस्या उसमें आई है और आपने कैसे समाधान उसका निकाला है।